RERA send builder to jail, क्या RERA builder को जेल भी भेज सकता है? आज इस वीडियो में हम इसी विषय में बात करेंगे कि वो कौन कौन से RERA Act के प्रावधान हैं जिनके अंतर्गत पेनाल्टी तो क्या builder को जेल भी हो सकती है यदि वो प्रावधानों को builder ना माने। वीडियो में आगे बढ़ते हैं। C C E A civil construction and engineering academy में आपका स्वागत है। <clears throat> देखिए, five penalties on builder, builder के ऊपर पांच कौन सी पेनाल्टीज हैं। सबसे पहला है सेक्शन उनसठ वन, जिसमें दस percent of the estimated cost of the project की पेनाल्टी लग सकती है। फॉर किस चीज़ के लिए लग सकती है? एक तो violation of section three. Section three of act क्या बोलता है कि कोई भी builder एडवर्टाइज नहीं कर सकता, मार्केटिंग नहीं कर सकता, बुक नहीं कर सकता, सेल नहीं कर सकता, ऑफर फॉर सेल नहीं दे सकता और invite persons to purchase in any manner, यानी लोगों को आमंत्रित करके परचेसिंग करने के लिए भी नहीं कह सकता है। ये सेक्शन तीन का उल्लंघन माना जाएगा और यदि सेक्शन तीन का उल्लंघन करता है तो प्रोजेक्ट की दस परसेंट ऑफ the cost तक सेक्शन उनसठ वन के अंतर्गत पेनाल्टी builder के ऊपर लग सकती है। दूसरी पेनाल्टी क्या है? दूसरी पेनाल्टी बहुत ही खतरनाक है। सेक्शन उनसठ टू के अंतर्गत imprisonment up to three years और up to ten percent or both, यानी तीन साल तक की जेल या दस percent of the estimated cost of the project की पेनाल्टी या दोनों। ये दोनों उनसठ टू का उल्लंघन करने पे लग सकती हैं। वो क्या है कि continuous violation of section three, यानी यदि सेक्शन थ्री जिसके अंतर्गत आपको एडवर्टाइज, सेल, बुक वगैरह नहीं करना था और उसके बावजूद भी यदि कोई builder किए जा रहा है, यानी वो कंटिन्यू वायलेट कर रहा है सेक्शन थ्री का, तो section fifty nine point sixty nine fifty nine sub section two के अंतर्गत imprisonment up to three years या ten percent of the cost of the project या दोनों की पेनाल्टी लग सकती है। इसके अलावा does not comply with the orders of decision या directions issued under subsection one, यानी यदि उसको सबसेक्शन वन के अंतर्गत उसको ऑर्डर, डिसीजन या डायरेक्शंस दिए गए और नहीं मान रहा है सेक्शन थ्री के, तो भी इसकी इम्प्रिजनमेंट या पेनाल्टी के लिए वो हकदार है। तीसरी बात है कि सेक्शन साठ में पाँच परसेंट तक की पेनाल्टी लगाई जा सकती है, पाँच percent of the estimated cost of the project. कब? प्रोवाइड्स फॉल्स इंफॉर्मेशन, यानी उसने गलत इंफॉर्मेशन दी हो, या फिर contravene section four means does not register the project with RERA, यानी सेक्शन फोर के अंतर्गत क्या करना है, उसको प्रोजेक्ट को रजिस्टर कराना है रेरा में, लेकिन रेरा में रजिस्टर नहीं करा रहा है तो उस सेक्शन फोर का कंट्रावेंशन हो गया, यानी उल्लंघन हो गया, और उसमें पाँच percent of the cost estimated cost of the project के बराबर पेनाल्टी लग सकती है। अगली पेनाल्टी क्या है? सेक्शन इकसठ के अंतर्गत पाँच परसेंट तक और पेनाल्टी लग सकती है। वो किस लिए? Contravenes any other provisions of this act other than section three और फोर। सेक्शन थ्री के और सेक्शन फोर के तो हमने देखे प्रोविजंस कि उसको से, सेल नहीं करना है, एडवर्टाइज नहीं करना है, बुक नहीं करना है, वगैरह वगैरह। सेक्शन फोर में देखा कि रजिस्टर कराना है। इनके अलावा भी यदि इस एक्ट के किसी दूसरे प्रोविजन का उल्लंघन करता है तब भी पाँच परसेंट के बराबर तक पेनल्टी लग सकती है। इसके अलावा लास्टली है सेक्शन सिक्सटी थ्री। इस सेक्शन में नॉर्मली इस सेक्शन का बहुत ज़्यादा यूज़ करता है RERA, penalty for every day, यानी पर डे के हिसाब से पेनाल्टी लगती है जो कम से कम दस हज़ार रुपये होती है, during which such default continues, लेकिन उसकी वैल्यू हो सकती है up to five percent of the estimated cost of the project, यानी पाँच परसेंट के बराबर तक ये पेनाल्टी हो सकती है। वो कब लगेगी? Fails to comply with or contravenes any of the orders या डायरेक्शंस ऑफ the. यदि किस अथॉरिटी ने, रेरा अथॉरिटी ने कोई ऑर्डर या डायरेक्शन दिए हैं और उन ऑर्डर और डायरेक्शन का पालन नहीं हो रहा है बिल्डर के द्वारा, तो पाँच percent of the cost of the project के बराबर तक पर डे के हिसाब से पेनाल्टी लग सकती है। यानी वो दस हज़ार रुपये पर पर डे की पेनाल्टी शुरुआत होके पाँच percent of the cost of the project के बराबर तक पहुंच सकती है, यदि रेरा अथॉरिटी का कोई ऑर्डर या डायरेक्शन नहीं मानता है बिल्डर तो। तो ये थी पांच बड़ी भयंकर पेनाल्टीज जिसमें बिल्डर को जेल तक जाने तक का प्रावधान है, बड़ी हैवी पेनाल्टीज हैं RERA Act के पालन ना करने पर। आशा है आपको ये जानकारी उपयोगी लगी होगी, और उपयोगी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और दूसरों के साथ शेयर करें। यदि सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें ऐसे ही और वीडियोस पाने के लिए। धन्यवाद।